आइए अब हम लोग यहाँ के Teachers से मिलते हैं, हमारी टीम से मिलते हैं। तो सबसे पहले मैम, आपका नाम क्या है मैम?
मेरा नाम गायत्री है और मैं के जी वन की टीचर हूँ।
आपको कैसा लगता है यहाँ पढ़ा के मैम?
यहाँ सारे चीज़, सारे शिक्षा दिए जाते हैं और शिक्षा के साथ साथ सारे एक्टिविटी बच्चों में सिखाई जाती है और बच्चों में जो गुण छुपा होता है वहाँ यहाँ पे उभारा जाता है, दिखाया जाता है। बच्चों में सारे गुण निहित होते हैं और उसको इस School सारे को ओपन करते हैं। मुझे यहाँ पढ़ाना बहुत पसंद है और गांव के बच्चे बहुत इंटेलिजेंट हैं, सारे गुण इन लोगों में मौजूद हैं।
Thank you, thank you ma'am. K G one primary teacher है मैम। सर आप यहाँ पे क- किस चीज़ के टीचर हैं?
आ, नमस्कार, मेरा नाम ओम प्रकाश है। मैं यहाँ डांस सिखाता हूँ और लगभग पाँच सात साल से यहाँ इस School में डांस सिखा रहा हूँ और डांस सिखाने में बहुत मज़ा आता है। यहाँ के बच्चे बहुत इंटरेस्टेड हैं और बहुत ही टैलेंटेड हैं। मतलब शहर से ज़्यादा यहाँ के बच्चे, सिर्फ इनको मौका मिलना चाहिए, जो मौका मिलता नहीं है। हमारे बच्चे चार पाँच बार लॉटरी क्रम में भी गए हैं, पटना में भी कार्यक्रम किए हैं, बड़े बड़े महोत्सव में भी कार्यक्रम किए और बहुत अच्छे परफॉर्मेंस रहे हैं। धन्यवाद।
Thank you sir. Sir आप बताइए अपने बारे में।
मैं मैथ का टीचर हूँ और अच्छे मैथमेटिक्स बच्चे बहुत एक्टिव रहते हैं। मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है कि बहुत परफॉर्मेंस होना चाहिए। मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है कि रिवाइज होना चाहिए। विदाउट रिवाइज का कभी भी मैथ कोई बच्चे ना बना पाएंगे ना कुछ पाएंगे। यानी एक्टिविटी कहा जाए मेन सब्जेक्ट में माना जाता है। विदाउट मैथ का कोई भी साइंस या कोई भी सब्जेक्ट हो नहीं सक्सेस कर पा सकता है।
Thank you sir. Ma'am आप यहाँ क्या पढ़ाती हैं मैम?
अ, हम यहाँ इंग्लिश पढ़ाते हैं क्लास वन से क्लास फाइव।
और आपको यहाँ पे कैसा लगता है, यहाँ पे बच्चों को देखकर, यहाँ पे बच्चों से बच्चों को शिक्षा देकर कैसा लगता है?
बहुत अच्छा लगता है मैम। हम यहाँ लगभग सात सालों से इस School में पढ़ाते आ रहे हैं और आगे भी पढ़ाते रहेंगे। <laughs>
ओके, अपना नाम बता दीजिए मैम।
मेरा नाम चांदनी कुमारी है।
ओके मैम, आप यहाँ पे किस चीज़ की टीचर हैं?
हम हिंदी की टीचर हैं मैम।
ओके मैम, आपको कैसा लगता है यहाँ पे बच्चों को हिंदी पढ़ाकर, बच्चे जल्दी सीखते हैं?
यस मैम, बहुत जल्दी सीखते हैं। और मेरा नाम निशा सिंह हुआ।
ओके ओके मैम, आप अपना नाम बताइए और आप यहाँ पे बच्चों को कैसे पढ़ाती हैं, आप उसके बारे में थोड़ा बताएंगी।
मेरा नाम पल्लवी प्रकाश है। यहाँ बहुत सारे टॉय के ज़रिए, टीवी के ज़रिए, एक्शन पोएम ये सब करके सिखाते हैं बच्चे लोग को।
क्या आप यहाँ पे आप यहाँ पे नर्सरी की टीचर हैं, है ना? तो आप अ, ये बताइए कि यहाँ पे बच्चों को आप कितना समय देती हैं कॉपी पे लिखवाने में और कितना समय देती हैं बच्चों को टीवी दिखाकर या फिर एक्शन के साथ या फिर बच्चों को गेम खिलवाकर?
दो दो पीरियड में क्लास वर्क करवाते हैं, फिर होमवर्क हो गया, ये सब करवा के फिर लंच के बाद जो भी है वो एक्टिविटी में देते हैं टाइम।
मतलब यहाँ पे बच्चों को लंच के बाद सोने का मौका नहीं मिलता है, यहाँ पे बच्चों को लंच के बाद हम लोग एक्टिविटीज़ करवाते हैं, है ना ma'am?
Yes ma'am.
Okay, thank you ma'am. Sir आपका नाम क्या है और आप यहाँ पे किस चीज़ के टीचर हैं?
मेरा नाम चंद्रभूषण है और हम यहाँ पर हिंदी सब्जेक्ट पढ़ाते हैं। मैं चाहूँगा कि इस School में बच्चे और आगे उन्नति की ओर प्रशस्त हों और वे अपने जीवन में उन्नति करते रहें।
आइए हम लोग नेक्स्ट के पास जाते हैं। सर आपका नाम क्या है और आप यहाँ पे क्या पढ़ाते हैं?
मेरा नाम धर्मेंद्र कुमार है, मैं कंप्यूटर टीचर हूँ।
और सर मैंने सुना है कि यहाँ पे स्वरागिनी कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर भी है, तो क्या उसमें आप पढ़ाते हैं?
हाँ हाँ, ये स्वरागिनी कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर में मैं टीचर हूँ और कंप्यूटर पढ़ाता हूँ और बेसिक नॉलेज के साथ साथ में सभी तरह के कंप्यूटर की पढ़ाई भी यहाँ पर होती है और हम करवाते हैं।
Okay, thank you sir. तो आज यहाँ पे बच्चों का डांडिया फेस्ट था, डांडिया मस्ती थी, सो इसमें बच्चे अलग अलग हाउसेस के बच्चे यहाँ पे परफॉर्मेंस भी दिए थे। तो मैं उन Teachers से जानना चाहूँगी जिन्होंने सिखाया उन बच्चों को। मैम आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा बच्चों को सिखाने में?
बहुत अच्छा लगा, दो दिन में बच्चे लोग बहुत जल्दी डांस मतलब कर लिए करके।
तो मैम क्या यहाँ पे ऐसा कुछ है क्या कि शहर के बच्चे जल्दी सीखते हैं और गांव के बच्चे लेट से सीखते हैं?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत एक्टिव है, गांव के बच्चे भी बहुत एक्टिव हैं।
तो गांव के बच्चे काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं। चलिए मैम आपसे जानना चाहेंगे, आपने भी सिखाया है?
जी, हमने सिखाया है ऑरेंज टीम को और मुझे बहुत अच्छा लगा सिखा के। इतने कम टाइम में बच्चों ने इतना अच्छा परफॉर्मेंस किया, मुझे ऐसा लग नहीं रहा था कि बच्चे इतना अच्छा करेंगे। और बच्चे ऑरेंज ग्रुप के बच्चे सेकंड सेकंड पोजीशन पे आए हैं।
Okay, thank you ma'am. Ma'am आपसे जानना चाहेंगे, आपको क्या क्या परेशानी आई बच्चों को सिखाने में? मतलब अ, बच्चे जल्दी कैच नहीं कर रहे थे, मुश्किल हो रही थी आपको, ऐसा भी कुछ है क्या?
नहीं, ऐसा कुछ था नहीं, बच्चे बहुत जल्दी कैच कर लिए और शहर की अपेक्षा यहाँ के बच्चे ज़्यादा एक्साइटमेंट थे।
Okay, thank you ma'am. आप लोगों से जानना चाहेंगे मैम, आप लोगों ने नर्सरी के जी वन के जी टू के बच्चों को प्रिपेयर करवाया था फैंसी ड्रेस के लिए, तो क्या बच्चों ने आप लोगों के साथ कोऑपरेट किया?
यस मैम, और सारे बच्चे बहुत मतलब बहुत खुश थे इस तरह से।
मैम मैम आपने भी नर्सरी के बच्चों को सिखाया, तो आपको कैसा लगा बच्चों को सिखाकर?
बहुत अच्छा लगे, बहुत अच्छे अच्छे से बन के तैयारी होके बच्चे आए थे और जैसा लगा कि दशहरा में हम लोग कहीं जाने के घूमने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पर सभी रूपों को हम लोग देख लिए। बहुत अच्छे टैलेंटेड हमारे School के बच्चे हैं।
चलिए, तो ये था हमारा Swaragini Convent School. तो ये था हमारा स्वरागिनी कॉन्वेंट। माइक पे सुनैना कुमारी और हमारे कैमरामैन के साथ Bolo Zindagi पे बार बार देखिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you.